हाई स्टूडेंट्स इस टूटोरियल में हम नाजीज के जो प्रोपेगेंडा चलते थे उससे रेलेटेड टॉपिक पिकप कर रहे हैं यानि दा आर्ट आफ प्रोपेगेंडा प्रोपेगेंडा मतलब होता है कि जब आप किसी बात को लोगों के बीच में फैलाना चाहते हो तो परचार करते हो उस परचार में काफी कुछ आप ऐसा करते हो जिसमें दिखावा काफी शामिल होता है लाइक की पोस्टर्स, बैनर्स, स्लोगन्स और मीडिया का यूज आप इसे इस तरह समझ सकते हैं जैसे हमारी एलेक्सन्स के समय पे जो कमपेंस होते हैं जो करते हैं वो नाजी एडेलोजी को प्र्मोट करने से रिलेटेड हैं क्योंकि जो नाजी आइडेलोजी थी वो मीडिया का भी अच्छा कासा यूज करती थी जैसे कि आज यूज होता है जो पर्टिकल करती हैं तना बढ़ा चाहँ कर recap कर बताते हैं जबकि उतना रियल नहीं होता और हम यह भी पढ़ेंगे किस प्रकार से वो जो प्रोग्राम्स चलाते थे अंडेजराइबल्स के लिए उनको खतम करने का तो उनको डिफरेंट नेम से वो प्रोग्राम्स को चलाते थे वहां कहीं पर भी किलिंग या मर्डर सब का यूज नहीं होता था तो वह सब आप ध्यान से देखिए, ध्यान से सुनिये, जिससे कि आप कोई भी M.C. क्यूआ है तो आप उसका आंसर दे सको, नाजी रिजिम मतलब जो नाजीयों का जो शासन था, यूज लैंग्वेज इन मीडिया, तो वह language का भी use करते थे, media का भी use करते थे, लैंग्वेज का मतलब language कोई ऐसे words यूज करते थे, phrases यूज करते थे, और media का मतलब newspaper हो गया, TV हो गई, etc. बहुत ध्यान से यूज करते थे, किसके लिए नाजी आडियोजी के लिए अफेन तो ग्रेट इफेक्ट और काफी यूज करते थे ग्रेट इफेक्ट का मतलब इससे काफी ज्यादा फायदा अपनी आडियोजी को पहुंचाते थे तो टेल्स के कुईंट को मतलब होता है जो अन्हों ने त्यार की थे किंठा इजो वकों और स्वियक्व धोख्वियू जोडब डी थे आव्यूज जीव प्रृइव श्लिफ ग्रा जयाएं नंतुम प्रिय्व 有 चीटिंग तो लोगोंने ऐसे वर्डू किये थे ले receptive थे जैसे और यहीं नहीं they are chilling जिसको सुनकर या जिसको जानकर आपका दिल धहल जाए इस तरह से Nazis never use the word kill Nazis कभी भी kill word का use नहीं करते थे कि हम किसी को माड़ने जा रहे हैं या किसी का murder करने जा रहे हैं उनके होते थे किताबों में लिखा जाते थे पेपर वर्क उसमें इन सबका वर्ड का यूज नहीं होता था अब धियां से देखिए आप mask links were termed as special treatment final solution मतलब जब आप बहुत बड़े पैमाने पे और large scale कई लोगों के एक साथ मारते हैं तो उसके लिए जो word use किया जाता था वो था special treatment final solution मतलब खास प्रकार का treatment हो रहा final solution का मतलब यहां यह हो गया कि अब मुक्ती मिल जाएगी इनसे अब वो problem दुबारा नहीं आएगी और ऐसा वो juice के लिए करते थे for the juice इतने शिया मतलब जिसमें आपको injection देखे या कोई भी होची की दवा देखे और आपको मार दिया जाए जिससे आपको दर्द ना हो यह disabled के लिए होता था किसके लिए होता था biological purity of the Aryans तो selection यानि चुनना और उसके बाद उनका disinfection कर देना इस तरह के वर्ल्ड के यूज होता था एक्वेशन इक्वेशन को मतलब होता है वैसे खाली कराना मतलब जीसे कम रेमों तो चाली करा देना जगाए तो खाली करा देना देना गाहँ एक्वेट कर दीजाते दिजे बाढ़ होगराती है so कि यहां आप आओगे तो एकदाम किटाडू वायरस मुक्त हो जाओगे यहां किटाडू वायरस खत्म हो जाएंगे और कौन से किटाडू वायरस की बात हो रही है यहां पर जो जर्म्स हैं वो हैं अन्डिजारेबल पीपल इस्पेशली जूज और लुग लाइक बात्रूम्स तो जो गैस चेंबर्स होते थे वो बात्रूम के तरह दिखते थे और उनमें शावर्स भी लगे वे थे मतलब सावर हैट्स भी लगे थे कि आप खोलोगे तो पानी की बचार होगी वास्तों में वो सब दिखावा था यह सब प्रोपेगंडा ही था उसका हम फाइनल सलूशन दे रहे हैं आप देखे मीडिया का कैसे उज होता था उससे उसमें परचार किया जाता था जैसे वे लोग नाजी आडियाज के लिए विजिवल इमेजिस का यूज़ करते थे ग्रैफिक्स का इमेजिस का फिल्म का यूज़ करते थे रेडियो में प्रोग्राम्स चलते थे पोश्टर्स कैची स्लोगन मतलब ऐसे स्लोगन की एक बार पढ़ लो तो दिमाग में चड़ जाए और लीफलेट्स जो एक एक दो दो पन्ने की जो चुट चुटे ना परचार समगरी होती है इन पोश्टर्स अच्छा पोश्टर्स में क्या होता था ग्रूप इडेंटिफाइड आज इन दर एक उसका एक इमेज बनती है वो उसकी स्टेरोटाइप इमेज होती है या वाली हुड में फिल्मों में लागू कर सकते हो कि जैसी आपने उस एक्टर एक्टर्स का नाम सुना तुरंत आपके दिमाग में आ गया यह तो विलेन है यह तो हीरो है तो किसी की छवी दोजय प्रकार से वह हे स्टेरोटाइप पल्रेटी डटअई बाते ही स्टेरोटाइप हो जाती ही तो जर्मन्स को स्टेरोटाइप किया के लोगों के बीच में कि GOT ऐसे ही मां य। उनका मजा खोराया जाता था अब यहां तक कि उनको अपशब्द भी कहे जाते थे और उन मतलब जिसका जिसका करेक्टर खराब हो चुका हो पतन हो चुका हो करप्ट लोग नीच गंदे किस्म के लोग अब जब मीडिया में बार बार इसको देखेंगे सुनेंगे खासकर जो हमारी यूथ हैं तो वह बहुत प्रभावित होते ना इसलिए बहुत ज़्यादा ज़रू लाइक वाइरस कम्पीटर मखुस गया तो सिस्टम को खराब कर देगा तो उन्हें फॉरेन एजेंट्स कहा जाता था मैलिसस एजेंट्स जिनके गलत हिरा दे हो प्रोपगेंड़ा फिल्म्स तक बनाई गई तो क्रिए हैटेट फॉर जिसमें जूस के खिलाफ हैटेट थी इसमें से एक फिल्म का नाम यहाँ है इसको आपको याद रखना है mcq के लिए the eternal jews orthodox jews यह सब दो फिल्मों के नाम है वह इस्टेरोटाइब और मार्ग्ड यह फिल्म्स फिल्म्स थी तो उसमें जो जूस की जो इमेज थी वह स्टेरोटाइब इमेज उसमें दिखाई ग जूस का जो टेडिशनल पहनावा था उसका यह हिस्सा है और खाल यही लोग नहीं पहनते हैं ऐसा नहीं है कि पहनते हैं इसका क्या मतलब समझे आप इसका मतलब जो जर्मन्स थे उनमें जूस काफी घूल मिलके रहते थे उनकी शकल से आप नहीं पता लगा सकते थे कि हाँ यह जर्मन्स हैं जूस हैं अगर वो अपनी अलग पहचान बनाके ना चले हैं जैसे हिंदुस्तान में हैं आप दो लोगों को लाग खड़ा कर दीजी बस उनकी पहचान ना रहें उनके साथ कि चुर्की रखी हुई है दाड़ी रखी हुई है तो आप थोड़ी पता पाओगे कि हिंदूस हैं मुस्लिम सें क्रिस्चिन सें हाँ अगर कोई बाहरी आया ह हुआ है जो हमारे देश की कल्चर से में जो उसका चनम नहीं हुआ है तो हम जरूर कहा देंगे भाहिया यह तो अंग्रेज है अब चाहे हो नीदर लेंड करहने वाला हो आप थोड़ी पता पाओगे तो शिर्फ कहोंगा उसी प्रकार से जर्मनी में भी बाहर से नहीं पता लेकिन फिल्मों में उन्हें अलग दिखाया जाता था इडे कहा जाता था रैट पेश्ट देर मुवमेंट वर कंपेर्ड टू दो जब रोडेंट्स चूहों की प्रजातियां तो वो जो कुतुरने वाले चूहे जब जैसे चलते हैं उस तरह से उनकी चाल होती है नाजिसम व लोगों को मार्ने के लिए मास्किलिंग्स होती थी तो जर्मन्स होनक काभी कुछ कर भी रहा था तो नेस्टिन के नाम पर लोग उत्ना ध्यान उस पर लेते महीं थी वह बस तो वह वास्तों में अंडिजरेबल से घ्रना करने लगे थे टैप तो मतलब यहां पर यूज मतलब खुल कर यूज करिए इतना यूज कर सकते हैं ज़रा सोचे हम लोग फिल्म देखने जाते हैं और फिल्म में या हम सीरियस देखते हैं तो उसमें जो भी सैड सीन आता है हम लोग सैड हो जाते हैं जबकि हम जान रहे हैं कि यह सिर्फ नाटक है तो इमोसें के साथ खिलवाड करते हैं अच्छा उसके लावा जो पॉपलिशन के और भी जो हिस्से थे मतलब यूथ थे ओर डेस थे विमेन थी तो नाजी एटेलोजी का यह था कि हम समाज के जर्मनी के रहने वाले हर व्यक्ति तक हम पहुंचें तो उसमाजीज ही हैं जो समस्याओं को सुलजा सकते हैं अब देखें यहाँ पर दिखाया है कि एक पोश्टर है इसमें देखें यह पूरी जो है पैसे की गटरी है और उसके उपर यह बैठा हुआ है जू यानि यह पैसे के लालची होते हैं इसमें लिखा भी गया है कि नाजी पोश्टर टेकिंग जू इसमें दिखाया गया है कि money is God of Jews यानि जो Jews है उनका जो खुदा है इश्वर है वो God वो पैसा है in order to earn money और पैसा कमाने के लिए वो बड़ा से बड़ा अपराद भी कर सकते हैं दरसल जो Jews थे वो सताय तो बहुत कहे थे पिछली बार मैंने आपको बताया था कि Middle Ages में उनके साथ बहुत ही अत्या चाहर हुआ लेकि फिर भी वो अपने आपको एकोनोमिकली स्ट्रॉंग कर लेते हैं वो नाराम करता है जब तक कि इतना पैसा ना कमा लेगी पूरी गठी त्यार हो जाए बोरा त्यार हो जाए और जब तक कि वो पैसों को राजा ना बन मतलब वो पैसों के दिवाने थे पैसों के लिए कुछ भी कर सकते थे इस तरह से उनकी इमेज बनाई जाती थी और देखे यहां पे हिटलर को दिखाया गया है जैसे मजदूरों के साथ यहां क्या लिखा गया नीचे हम पढ़ें और नाजी पालिटी पोश्टर यह नाजी है सोल्जर इसको बोल दीजे यहां देखेे जर्मन फार्मर अच्छा देखे यहां पे जिया गया है जर्मन फार्मर यू बलॉंग टु हिटलर यpre alan जर्मनी का किसान तुम हिटलर को सपोर्ट करने कि लिए बने हो तुम हिटलर के हो जर्मन फार्में संद्स य buyer टेंटीम अब देखें यहाँ पे दो लोग टार्गेट हो रहे हैं एक तो capitalist हो गए यानि कि जो European countries थी और अमेरिका भी और दूसरी तरफ मार्क्सिस्ट यानि कि जो communist थे याना रश्या था वगल में वो communist कंटी था तो उस प्रकार से दो खत्रे बता दिये किसान के लिए यानि ना वो capitalist के पास जा सकता है ना वो communist के पास जा सकता है और बॉलसिविजम जी से हम अलरेडी पड़ चुके है ना बिग कैपिटिलिजम औन बॉलसिविजम दो खत्रे हैं कैपिटिलिजम और बॉलसिविजम वही जो communist work hand in hand, यह दोनों मिलकर काम करते हैं, जबकि दोनों घुर विरोधी हैं, मतलब कि capitalist विरोधी होते हैं, communist उसके बावजूद भी, यहां किसानों को बताया जाता है, कि दोनों एक ही थेली की चट्टे बट्टे हैं, और देखें क्या लिखा है, कि दोनों का जो सोर्स है, वो जूज हैं, यानि जूज इनको सपोर्ट करते हैं, बताये, इनका भी बिरोध करें, इनका भी बिरोध करें, जूज का भी बिरोध करें, यानि इनका विरोध करो We alone can rescue the farmer from these dangers सिर्फ हम ही किसानों को विलब rescue किसानों को rescue the farmer इन खत्रों से बचा सकते है विलब Jews की विचारधारा पे capitalism भी चलता है walsuism जो communist भी चलते है और ये दोनों को दोनों अगर सफलता प्राप्ट करेंगे तो एक प्रकार से Jews की सफलता कहलाएगी तो इनका विरोध करो इन खत्रों से कौन बचा सकता है Hitler बचा सकता है उसको नाम दिया गया National Socialism ये परचार समगरी एक leaflet है है ना इस तरह से अपना बनाने कोशिश करता था और यहाँ पे दिया गया है इतलरे दे नियुरिम पार्टी रैली क्राइटी में 1934 में बन चुका था तो विमें इस मोस्ट स्टेवल एलिमेंट स्टेवल एलिमेंट का मतलब होता है कि जो बरबर बना रहे इन दे प्रिजर्वेशन ऑफ फॉक फॉक मतलब जनता पीपल प्रिजर्वेशन मतलब उनका रख रखाओ उनका संग रख्षन तो महिलाएं ही जिम्मेदार हैं लोगों के रख रखाओ के लिए उपर अपर लोगों की सेवम लगी रहती है से दे मोस्ट अनौरिंग मतलब होता है विच डज नोट फेल मतलब अटूट ना टूटने वाला सेंस का मतलब समझ विश्वास तो औरतें एक प्रकार से उस अटूट विश्वास उस अटूट समझ मतलब उसके अंदर एक ऐसी जवर्दा समझ है कि लोगों की मतलब the people जन संख्या जिसे हम कह सकते हैं उनके रख रखाओ के लिए उनकी कितनी जरूवत है of everything that is important to not let a race disappear कि हमारी नसल खतम न होने पाए अब समझे यहाँ पर जो जर्मन औरते हैं तो वो किस तरह से प्रभावित होंगी इसको सुनकर कि हमें जर्मनी में जर्मन population को बढ़ाना है और अपनी race को बनाए रखना है वैसे मैं यहाँ पर किसी religion को target तो नहीं करूँगा but this thinking is present almost in all religions कि हमारी संख्या सबसे ज़्यादा हो हमारी संख्या सबसे ज़्यादा हो और कैसे हो सकता है महिलाँ से because महिलाँ ही बच्चे को जम देती है because it is hurt children क्योंकि वो उसी के बच्चे है who would be affected by all this suffering in the first place क्योंकि अगर कोई मुश्किल का समय आता है कोई suffering time आता है तो उसी के बच्चे suffer करेंगे क्योंकि उन बच्चे को जनम किसी माने दिया होगा that is why we have integrated the women in the struggle of the racial community इसलिए हमने महिलाँ को integrate किया है शामिल किया है अपनी उस racial community में यानि जो racial ideology है कि वो अपनी race को बनाए रखने के लिए जो कुछ हो सकता है वो करें उनको उसकी समझ भी है वो करती है just as nature and providence nature को मुझा होता प्रकरती वही महिलाँ है पुरूश है सब की प्रकरती होती है अपनी रेश को बनाए रखें अपनी नसल को बनाए रखें और यहां क्या है इन एड्रेश टो विमें अट निवरेम पार्टी यह उननी से चोंटिस का ही है यहां साफ साफ कह रहा है कि महिलाओं को जो पुरूशों का संसार है उसमें इंटर्फेर नहीं करना चाहिए दो नोट कंसीटर इंटर्फेर इंटर्फेर इन इस मेन स्फेर पुरूश की अपनी दुनिया है उसमें और तो कदम भी रखना चाहिए और हम यह मानते हैं कि यह बहुत प्रकर्टिक है कि दोनों दुनिया अलग अलग रहे है मतलब महिलाओं की पुरूशों की कहने मोड़ यह ए कि दोनों की बराबरी नहीं हो सकती आदमी क्या करता है कि लड़ाई के मैदान में क्या करता है वो अपनी हिम्मत दिखाता है The women gives in eternal sacrifice और महिला भी अपना self-sacrifice देती है In eternal pain, दर्ड सहती है Eternal love जो बरबर बना रहे हर औरत को सहना पड़ता है Sufferings, every child that women bring एक भी बच्चा जो एक मा जनम देती है इस दुनिया में लेके आती है वो भी किसी युद्ध से कम नहीं है बच्चे को जनम देना उस समय जो pain होती है वो किसी युद्ध से कम नहीं है बच्चे को जनम देना ठीक उसी प्रकार से एक पुरुष भी युद्ध के मैदान में दर्द सहता है, लड़ता है, हिम्मत ही खाता है A battle wait for the existence of a people लेकिन जो मा सहती है वो लोगों की जनसंख्या को race को बनाए रखने के लिए for the existence of a people तो महिलां को काम अलग है वो बाहर जाके दुनिया में, battlefield में लड़ते हैं और महिलाएं भी pain सहती है to maintain their race इसके बाद तो कुछ भी नहीं है तो ये तो टूट्यों लेंगे खत्मोंता है thanks for watching